दोस्तों, मनुष्य का जीवन जितना सत्य है उतना ही बड़ा सत्य उसकी मृत्यु है। जो इस मृत्यु लोक में आया है, एक न एक दिन उसकी मृत्यु होना निश्चित है। परंतु मनुष्य यह बात जानते हुए भी इस सच्चाई से भागता है और पैसे कमाने के लिए अपने जीवन में न जाने कितने पाप करता है, जिसका कारण है मृत्यु के इस रहस्य की जानकारी न होना। दोस्तों, मृत्यु के बाद पाप कर्म के कारण उसकी आत्मा को न जाने कितने कष्ट भोगने पड़ते हैं, जिसका वर्णन हिंदू धर्म के 18 महापुराणों में से एक garud puran में किया गया है। तो आइए जानते हैं मृत्यु के बाद आत्मा के साथ क्या होता है। दोस्तों, garud puran के अनुसार जिस मनुष्य की मृत्यु होने वाली होती है वह पहले बोलना बंद कर देता है, उसकी सभी इंद्रियां शिथिल पड़ जाती है। जब अंतिम समय निकट आता है तब परमात्मा के द्वारा उसे एक दिव्य दृष्टि मिलती है, जिससे वह सारे संसार को एक रूप में देखने लगता है। दोस्तों, garud puran में बताया गया है कि मृत्यु के समय दो यमदूत आते हैं जो देखने में बड़े ही भयानक होते हैं। यदि मरने वाले प्राणी ने पुण्य कर्म किया है तो वह आसानी से अपने प्राण को त्याग देता है, परंतु यदि वह पापी होता है तो वह यमदूत के भय से ग्रस्त होकर बड़े ही कष्ट से अपने प्राण को त्यागता है। उसके बाद यमदूत उसे यमलोक ले जाते हैं। यमलोक का रास्ता अंधेरे और गर्म पानी से भरा होता है। फिर यमलोक पहुंचने पर उसे यातनाएं दी जाती है। फिर उसे यमराज के कहने पर 13 दिन तक उत्तम कार्य को करने हेतु आकाश मार्ग से फिर उसे उसके घर छोड़ दिया जाता है। घर आकर वह जीवात्मा पुनः अपने शरीर में प्रवेश करने का प्रयास करता है, किंतु यमदूत के बंधन से वह मुक्त नहीं हो पाता और भूख प्यास के कारण रोता रहता है। तो garud puran के अनुसार मृत व्यक्ति के वंशज को 10 दिन तक पिंडदान अवश्य करना चाहिए, क्योंकि पिंडदान से ही आत्मा को चलने की शक्ति प्राप्त होती है। उसके बाद मृत्यु के 13 दिन बाद यमदूत आत्मा को फिर से पकड़ लेते हैं और फिर शुरू हो जाती है यमलोक की यातनाएं। दोस्तों, इस सफर में आत्मा को 47 दिन तक वैतरणी नदी पार करनी होती है। इस तरह भूख प्यास से बेचैन आत्मा यमलोक में पहुंचती है। यमलोक में भगवान चित्रगुप्त उस प्राणी के सभी कर्मों का लेखा जोखा यमराज को देते हैं। फिर उस आधार पर धर्मराज यह निश्चित करते हैं कि पापी आत्मा को किस नरक में भेजा जाए। तो दोस्तों, इसलिए हमें अपने जीवन में धन दौलत का लालच छोड़कर सच्चाई के रास्ते पर ही चलना चाहिए।
तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आया होगा। तो ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियोस के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।